दोस्तों स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। आज है 14 मार्च 2020 और आज की महत्वपूर्ण परीक्षा से जुड़ी खबरें और करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को देखते हैं। करंट अफेयर्स में वन लाइनर आज के लिए नहीं है, क्योंकि मैं केवल यूपी पीसीएस यूपीएससी की परीक्षाओं में, यूपीपीएससी हो गया, यूपी ट्रिपल एससी हो गया, आप यूपी की जो परीक्षाएँ देते हैं उसके लिए जो रिलेवेंट होते हैं उन्हीं प्रश्नों को उठाते हैं करंट अफेयर्स से। तो आज कोई इतना रिलेवेंट वन लाइनर नहीं मिला, लेकिन हाँ कुछ स्कीम्स हैं चर्चा में, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ जो सबसे ज़्यादा सुर्खियों में है कोरोना वायरस। कोरोना वायरस भारत में बहुत तेज़ी से फैल रहा है। दिल्ली में आया, फिर हरियाणा आया। हरियाणा ने इसको सबसे पहले महामारी राज्य महामारी घोषित किया। तो राज्य महामारी घोषित करने वाला कोरोना को पहला राज्य कौन बना? हरियाणा। ये वन लाइनर में सही है लेने के लिए। इसके बाद फिर दिल्ली ने घोषित किया, अभी लखनऊ ने में कल योगी आदित्यनाथ जी ने घोषित कर दिया महामारी इसको। तो धीरे धीरे अन्य राज्यों में ये विस्तारित हो रहा है। आप लोग इससे बच कर रहे हैं कोविड नाइन्टीन से, नाइनटीन से, ठीक है, कोविड नाइन्टीन से डिजीज से आप बच कर रहे हैं। इसके लिए तमाम प्रिकॉशंस हैं, तमाम दवाएं आ रही हैं कि आप प्रिक्योर कर सकते हैं अपने आप को। इसके अलावा बात करें परीक्षाओं की, तो यूपी पीसीएस 2018 की मुख्य परीक्षा का परिणाम ये कुछ समय के लिए अब टल गया, लगभग 6-7 दिन इसमें लगेंगे परीक्षा को का परिणाम आने में। मैं आपको बता दूंगा, कल उम्मीद थी परिणाम आ जाएगा, लेकिन किन्हीं कारणवश वो रुक गया, अब रुकेगा, थोड़ा 6-7 दिन लगेंगे उसमें। उसके बाद यूपी पीसीएस 2020 की जो नोटिफिकेशंस हैं वो आ जाएंगे मार्च लास्ट तक, आने की उम्मीद है उसके ढेर सारे पद रहेंगे। तैयारी आपकी जारी रहनी चाहिए। जो 2019 की मुख्य परीक्षा देने वाले हैं, समय से परीक्षा होगी, इसलिए किसी भी प्रकार के भ्रम में रहें। बीईओ की बात करें, खंड शिक्षा अधिकारी की, तो अभी जैसा कि चल रहा है कोरोना का चपे, कोरोना का आतंक जो चल रहा है उसके तहत तमाम परीक्षाएं रद्द कर दी गई हैं। तो लोगों ने डिमांड की है आयोग से, सरकार से कि खंड शिक्षा के अधिकारी जो एग्ज़ाम है 22 मार्च को, उनको रद्द करके अगली डेट रखी जाए। तो देखिए डिमांड की गई है, अब आयोग के ऊपर है और सरकार के ऊपर है वो क्या फैसला लेती है। तीसरी बात है यूपी ट्रिपल एस में जो पीईटी लागू किया गया है। देखिए दोस्तों, आप किसी अच्छी चीज़ का विरोध क्यों करते हैं? पीईटी तो अच्छी चीज़ है कि आप एक बार पूरी तैयारी के साथ दीजिए। अगर आप एक बार में संतुष्ट नहीं होते हैं तो बार बार दीजिए ना, आपको कौन रोक रहा है? कोई रोक तो नहीं रहा है। तो एक बार जो दे रहा है उसको दोबारा जब आपको मन कर गया कि अब आपका जो है सबसे ज़्यादा नंबर पहली बार में ही आ गया, तो आप अब दोबारा परीक्षा देने की आवश्यकता नहीं। इससे आपका भी श्रम, धन ये सब बचेगा और सरकार को भी थोड़ा सा सहूलियत होगी परीक्षाओं को कंडक्ट कराने में।
जो दूर दराज से आते हैं परीक्षा देने, जो जॉब कर रहे हैं, जो अन्य स्थानों पर रहते हैं, प्राइवेट जॉब्स कर रहे हैं, तो उनके लिए भी आसानी होगी, बार बार आना नहीं पड़ेगा प्रीलिम्स देने के लिए। तो पीटी एक अच्छा कदम है मेरे अनुसार। उसका विरोध लोग करना शुरू कर दिए हैं, उसके लिए धरना प्रदर्शन भी होना अब जो है स्टार्ट हो गया। हालांकि उससे कुछ होगा नहीं, लेकिन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि किसी भी चीज़ को कोई अच्छी पहल हो तो उसका विरोध नहीं करना चाहिए। चलिए कुछ चीज़ों पर जो आजकल चर्चित हैं उन पर ध्यान केंद्रित करते हैं। किरण योजना, किरण योजना है क्या, ये जानना जरूरी है आपके लिए। किरण स्कीम जो है केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने, किसने? विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग ने वर्ष 2014 में महिला केंद्रित सभी योजनाओं एवं कार्यक्रमों को किरण योजना में समाहित कर दिया। किरण योजना के तहत तमाम पोर्टल्स हैं, वेबसाइट्स भी हैं। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के अंतर्गत आप जाकर देख सकते हैं कि इन क्षेत्रों में क्या प्रगति हुई। इसमें तमाम जो एनजीओज हैं, एसएचजी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो हैं, स्वयं सहायता समूह, उनको भी इसमें, इस कार्य में सहभागी बनाया गया है। सरकार इसमें पर्याप्त अनुदान भी देती है और तमाम कंपनियां भी सीएसआर के तहत इसमें सहायता राशियां देती हैं। किरण का पूर्ण रूप क्या है? शिक्षण द्वारा अनुसंधान विकास में ज्ञान की भागीदारी, इसका फुल फॉर्म है। किरण विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी क्षेत्र में लैंगिक समानता से संबंधित विभिन्न मुद्दों या चुनौतियों का समाधान कर रही है। इसमें अनुसंधान, प्रौद्योगिकी विकास, प्रौद्योगिकी प्रदर्शन, स्वरोजगार आदि के अवसर उत्पन्न कराना तथा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के अत्याधुनिक सुविधाओं के लिए महिला विश्वविद्यालयों को सहायता प्रदान करना शामिल है। इसके लिए ध्यान दीजिएगा, प्रतिवर्ष सरकार 75 करोड़ रुपए का बजट आवंटित करती है। थोड़ा बंजारा समुदाय आजकल चर्चा में है, क्यों है आज देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र के बीड जिले के बंजारा समुदाय की महिला उद्यमी, क्या नाम है, नाम याद रखिएगा, परीक्षा में आएगा जरूर, विजया पवार की एक कहानी साझा की। पिछले दो दशकों से बंजारा हस्तशिल्प क्षेत्र में काम करने वाली महिला उद्यमी विजया, विजया पवार ने बंजारा समुदाय की पुरानी गोरमती कला से दुनिया को परिचय कराया। तो गोरमती कला किससे संबंधित है? बंजारों से संबंधित है। तो इस कला से परिचय कराया आपको। मध्यकाल में एक प्रश्न आता है कि मध्यकाल में बंजारे कौन थे? तो बंजारे घुमंतु प्रजाति थी और घूम, ये क्या करते थे? घूम घूम के व्यापार करते थे। तो आज भी बंजारों का कमोबेश वही कार्य है। घूमंतु एक जाति है और यह घूम घूम कर व्यापार करती है।
वर्तमान में खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग के मार्गदर्शन में विजया पवार महाराष्ट्र के बीड जिले में चार तालुकाओं में काम कर रही हैं। इसके तहत कुल नौ सौ बयासी महिला कारीगर जो 90 स्वयं सहायता समूह की सदस्य भी हैं, उनके साथ काम कर रही हैं। बंजारा समुदाय के बारे में अन्य बातें, बंजारा लोगों को कई अन्य नामों से लमान, लमांडी और बंजारी से भी जाना जाता है। यह एक घुमंतु जनजाति है जिसका मूल स्थान उत्तर भारत का मारवाड़ क्षेत्र है, किंतु वर्तमान में ये भारत के कई राज्यों में निवास करते हैं। ये पारंपरिक रूप से गोर बोली, गोर मोटी बोली या बंजारी एक स्वतंत्र बोली बोलते हैं जो इंडो आर्यन भाषा परिवार के अंतर्गत आती है। बंजारा जनजाति ने वृक्षारोपण के लिए अपनी भूमि को जब्त करने और उन्हें श्रम के रूप में नामांकित करने के लिए ब्रिटिश प्रयास का विरोध किया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उनके निरंतर विद्रोह ने अंग्रेजों को परेशान किया, जिसके कारण वर्ष अठारह सौ इकहत्तर में बंजारों एवं कई अन्य जनजातियों का आपराधिक जनजाति अधिनियम के तहत लाया गया। कब? अठारह सौ इकहत्तर में। इस समुदाय को 1950 के दशक में आपराधिक जनजाति अधिनियम से विमुक्त किया गया था, किंतु आदतन अपराधी अधिनियम उन्नीस सौ बावन, हैबिचुअल ऑफेंडर एक्ट उन्नीस सौ बावन के तहत सूचीबद्ध किया गया था, तो महत्वपूर्ण है, ठीक है। नारी शक्ति पुरस्कार की बात करें तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति भवन में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब था? 8 मार्च 2020 को इस बार, ठीक है, 8 मार्च प्रतिवर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति भवन में <clears throat> आयोजित एक विशेष समारोह में वर्ष 2019 के लिए नारी शक्ति पुरस्कार प्रदान किए। ये पुरस्कार 15 प्रतिष्ठित महिलाओं को विशेष रूप से असहाय और वंचित महिलाओं के उत्थान की दिशा में किए गए उत्कृष्ट प्रयासों हेतु प्रदान किए गए। नारी शक्ति पुरस्कार के लिए नामित केरल के कोल्लम के अल्लाह पूजा की भागीरथी अम्मा पुरस्कार प्राप्त करने के लिए दिल्ली नहीं आ सकी। नारी शक्ति पुरस्कार 2019 से सम्मानित की जाने वाली कुछ प्रमुख हस्तियाँ इस प्रकार हैं: रश्मि उद्वदशे, ताशी मलिक, नुंगशी मलिक, ये दोनों लोग, पडाला भूदेवी, कलावती देवी, कौशिकी चक्रवर्ती, अवनी चतुर्वेदी, भवना कंठ, इन नामों से आप परिचित होंगे। मोहना सिंह जीतवाल, भागीरथी अम्मा, कार्थायनी अम्मा, चामी मुर्मू, नीलजा वांगमो, बीना देवी, मान कौर, आरिफा जान। नारी शक्ति पुरस्कार महिला और बाल विकास मंत्रालय की एक पहल है जो व्यक्तियों और संस्थाओं द्वारा समाज में महत्वपूर्ण और सकारात्मक बदलाव की दिशा में किए गए असाधारण योगदान को स्वीकारोक्ति देने के रूप में मनाया जाता है। 9 मार्च 2020 को केरल में पोंगल महोत्सव मनाया गया। तो केरल के तिरुवनंतपुरम के पास अट्टकुल भगवती मंदिर में पोंगल महोत्सव का आयोजन किया गया। यह त्यौहार केरल में महिलाओं की सबसे बड़ी वार्षिक सभाओं में से एक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अटक्कुल भगवती मंदिर को महिलाओं के सबरीमाला मंदिर के नाम से भी जाना जाता है।
दस दिवसीय यह उत्सव मलयालम माहीने मकरम कुंभम, फरवरी मार्च जिसको कहते हैं, शुरू होता है। पूरम तारे, पूरम तारा जो है, जो पूर्णिमा के साथ मेल खाता है, के शुभ दिन पोंगाला समारोह का आयोजन किया जाता है। दस दिन तक चलने वाले इस त्यौहार में लाखों महिलाएँ अट्टकुल भगवती देवी को प्रसाद के रूप में मीठे चावल अर्पित करने के लिए जलावन की लकड़ी, मिट्टी के बर्तन, चावल, गुड़, नारियल और अन्य सामग्री के साथ मंदिर के चारों ओर लगभग सात किलोमीटर के दायरे में इकट्ठा होती हैं। अगली जो बात चर्चा में है, सोनेरिला सुल्फेई। केरल के वायनाड में स्थित पश्चिमी घाट के मेप्पडी वन रेंज के अंतर्गत, मेप्पडी वन रेंज कहाँ है? केरल के वायनाड में। इसके अंतर्गत थोलैराम वन क्षेत्र से पौधे की एक नई प्रजाति सोनेलीरा सुल्फेई की खोज की गई है। मुख्य बिंदु इसके बारे में, यह प्रजाति मेलास्टोमेटेसी परिवार के सोनेरीला वंश से संबंधित है। इस वंश को गोल्डन लीफ के नाम से भी जाना जाता है, जो मुख्य रूप से पश्चिमी घाट में पाया जाता है। विश्व भर में इस पौधे की एक सौ तिरासी से अधिक प्रजातियां हैं। ये पौधे वर्षा ऋतु के दौरान जल धाराओं के पास की चट्टानों पर उगते हैं। इन पौधों में मांसल कंद, पत्ते एवं फूल होते हैं। इस पौधे का जीवन चक्र केवल चार महीने होता है। इस नई प्रजाति को सोनेरीला सुल्फेई नाम प्रिंस सत्तम बिन अब्दुल्ला लीज विश्वविद्यालय सऊदी अरब के प्रोफेसर एम एम सुल्फेय के पर्यावरण में अहम योगदान का सम्मान करने के लिए दिया गया है। तो ये थे महत्वपूर्ण बिंदु जो आपकी प्रीलिम्स और मेंस की दोनों परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। टिप्पणी आ सकती है या स्टेटमेंट वाइज पूछ सकते हैं या कुछ वन लाइनर भी पूछ सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।